हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी अच्छी लंबाई में है, अच्छी थिकनेस में नज़र आ रही हैं और साथ ही साथ सभी फिंगर्स पर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं भी नज़र आएंगी। इस तरह की रेखाओं का फिंगर्स के ऊपर मौजूद होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी गुरु फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो गुरु फिंगर है बिल्कुल स्ट्रेट है और बहुत अच्छी लंबाई में नज़र आ रही है, काफ़ी थिक फिंगर है, जिसकी वजह से नेटिव की एनर्जी एंड स्टैमिना तो काफ़ी अच्छा रहता ही है। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज़ भी काफ़ी स्ट्रांग होती हैं। जिन लोगों की यह फिंगर लंबी हो, सीधी हो और काफ़ी थिक हो, ऐसे व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, काफ़ी अच्छा ज्ञान जीवन में अर्जित करते हैं और दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाले होते हैं। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छी लेंथ में शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और अच्छी थिकनेस में यह फिंगर हमें यहाँ पे नजर आ रही है। और शनि फिंगर का लंबाई में होना व्यक्ति को काफी मेहनती नेचर का बनाता है। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में, बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति जरूर कामयाब होते हैं। सूर्य फिंगर को देखा जाए तो गुरु फिंगर की भांति यह फिंगर भी अच्छी लेंथ में है और इवन यह फिंगर लंबाई में इनकी गुरु फिंगर से हल्की सी अधिक है। यह गुरु फिंगर है, अगर हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करें तो आप देखेंगे यह फिंगर आपको ज्यादा लंबी नजर आएगी और सूर्य फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना काफी पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति एक अच्छा सोशल सर्कल जीवन में बना पाते हैं, काफी क्रिएटिव नेचर के होते हैं, बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन इस फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना व्यक्ति को रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले लेते हैं। कई बार तो अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीजों की तरफ भी ऐसे व्यक्ति की रुचि आपको देखने को मिल सकती है। आप यहां पर देखेंगे इनकी सूर्य फिंगर और मरकरी फिंगर के बीच में आपको एक हल्का गैप बनता हुआ नजर आएगा। इस एरिया में हम बात कर रहे हैं, एक गैप यहां पर आपको नजर आएगा। अगर ये तीनों फिंगर्स आपस में सटी हुई हों और यहां पर ऐसा गैप बन रहा हो तो यह व्यक्ति को थोड़ा जिद्दी स्वभाव भी देता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव, थोड़ी रिबिलियन और जिद्दी नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिल सकती है। जबकि इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई अच्छी है, लेकिन यह फिंगर थोड़ी सी लो सेट है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। अगर हम फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी गुरु फिंगर, इनकी शनि फिंगर और इनकी सूर्य फिंगर तीनों की तीनों हाई सेट हैं, जबकि इनकी गुरु, इनकी बुध की फिंगर यानी मरकरी फिंगर काफी नीचे से शुरू होती हुई, जिसे हम लो सेट कहते हैं। फिंगर का लो सेट होना थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव दे सकता है, थोड़ी शाई नेचर दे सकता है, लेकिन यह फिंगर लंबाई में अच्छी है, जिसकी वजह से व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहते हैं। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की तो आप देख पाएंगे इतना एरिया आपको हथेली में काफी उठा हुआ, काफी उभरा हुआ नजर आएगा। और जिन लोगों का गुरु पर्वत इस तरह से उठा हुआ हो, ऐसे व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं और काफी अच्छा ज्ञान अपने, अपनी लाइफ में अर्जित करते हैं। और समाज में भी 40 वर्ष की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छा मान सम्मान मिलने लगता है जिनका गुरु पर्वत इस तरह से उभरा हुआ हो। गुरु पर्वत पर इस तरह की बारीक रेखाओं का होना ऐसे व्यक्ति को एक से अधिक आय के स्रोत देता है, यानी सोर्स ऑफ इनकम ऐसे व्यक्ति के एक से अधिक जीवन में बन जाते हैं। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो शनि का माउंट यहाँ पर अच्छा है, लेकिन शनि रेखा यहाँ पर छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में आगे बढ़ रही है। शनि पर्वत अगर अच्छा नजर आए तो ऐसे व्यक्ति मेहनती होते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इनकी भाग्य रेखा है या जिसको हम शनि की रेखा कहें, वह रेखा आपको यहाँ से कुछ इस तरह तक और उसके बाद इस एरिया से आगे बढ़ती हुई और यहाँ से फिर से एक हल्की रेखा के रूप में इस तरह से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। एक सीधी और स्पष्ट रेखा हाथ में हो तो लाइफ बहुत कंफर्टेबल होती है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ से एक रेखा शुरू हो और इस तरह से यहाँ तक पहुँच जाए, शनि पर्वत तक पहुँच जाए, तो इस तरह की रेखा को बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन अगर इस तरह की रेखा जो हमें अभी नजर आ रही है बन रही हो तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में काफी उतार चढ़ाव रहते हैं, काफी घूमना फिरना रहता है, विदेश यात्राएँ होती हैं, लाइफ में काफी ट्रैवल करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि यह रेखा डबल हो रही है, जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति जीवन में तरक्की भी खूब पाता है, लेकिन कई बार डाउनफॉल का सामना भी करना पड़ता है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ से यह रेखा थोड़ी सी वीक हुई लेकिन फिर से आगे बढ़ गई, और यहाँ पर भी यह रेखा मौजूद है जो ओल्ड एज की तरफ इशारा करती है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ पर, यानी जो शनि पर्वत यहाँ से शुरू होता है वहां तक इस तरह की भाग्य रेखा पहुँच जाती है, कोई भी भाग्य रेखा की फ्रेगमेंट यहाँ तक पहुंचती है, तो ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज काफी कंफर्टेबल होती है। ओल्ड एज में पहुंचकर भी धन की कमी ऐसे व्यक्ति को नहीं होती। लेकिन जो फॉर्मेशन हमें यहाँ पे नजर आ रही है तो काफी सारे अप्स एंड डाउन्स इनके जीवन में यह दिखाने वाली रेखा है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य का माउंट हल्का सा कमजोर पड़ता हुआ, जिसकी वजह से जीवन में यश मिलने में कमी रहेगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। लेकिन साथ ही साथ एक रेखा आपको इनके आउटर मार्स से निकलकर इस तरह से ऊपर की तरफ यानी सूर्य पर्वत की तरफ जाती नजर आएगी। यह जो एरिया है आउटर मार्स का है, यह सूर्य पर्वत है। इस तरह की रेखा को पूर्व पुण्य रेखा कहा जाता है और जिनके हाथ में ऐसी पूर्व पुण्य रेखा होती है, ऐसे व्यक्ति अपने पूर्व जन्मों के अच्छे कर्मों की वजह से इस जन्म में भी बहुत अच्छे फल पाते हैं। एक बहुत अच्छी पहचान सोसाइटी में बनती है, काफी अच्छा धन भी ऐसे व्यक्ति को जीवन में इस तरह की भाग्यशाली रेखा होने की वजह से मिलता है। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो आप देख पाएंगे मरकरी माउंट यहाँ पर हल्का सा कमजोर नजर आ रहा है, जिसकी वजह से थोड़ी हेजिटेशन भरा स्वभाव रहेगा, लेकिन ओवरऑल इनकी मरकरी फिंगर अच्छी लंबाई में है।
जिसके कारण ऐसे व्यक्ति के जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं काफ़ी बेहतर हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की। अब यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से एक बहुत अच्छे कर्व में नजर आ रही है और यहाँ से एक ब्रांच निकल कर इस तरह का एक वी टाइप का सिंबल बना रही है जिसको हम विष्णु चिन्ह कहते हैं। कर्व्ड हार्ट लाइन का होना काफी पॉजिटिव है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति थोड़े इमोशनल स्वभाव के होते हैं, थोड़ी केयरिंग नेचर होती है। लेकिन यहाँ पर जो हमें यह वी टाइप का सिंबल नजर आ रहा है, इसको सबसे अच्छा माना जाता है। जिनकी भी हार्ट लाइन पर ऐसा चिन्ह बनता है, अगर ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जरूर पाता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर इस तरह का चिन्ह हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से किसी तरह की चीटिंग या फ्रॉड के जरिए, किसी तरह के गलत काम के जरिए धन कमाने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं और तरक्की रुक जाती है। अब यहाँ पर देखेंगे इनकी हार्ट लाइन में आपको कुछ हल्के आइलैंड्स बनते हुए नजर आएँगे। कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर इनकी हार्ट लाइन में आप देख पाएंगे, एक चेन टाइप का स्ट्रक्चर इसको हम कहते हैं। ऐसा स्ट्रक्चर यहाँ पर बनना जीवन में हार्ट से जुड़ी कुछ समस्याएं दे सकता है। मिडिल एज के बाद ऐसे व्यक्ति को blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes जैसी जो लाइफस्टाइल डिसीजेज हैं उनका सामना भी करना पड़ सकता है। इसलिए ऐसे व्यक्ति को अपनी हेल्थ का ध्यान 40 की एज के बाद काफ़ी अधिक रखना चाहिए। अगर हम इनकी लाइन ऑफ माइंड की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे माइंड लाइन काफ़ी लंबी है और बिल्कुल हथेली के दूसरे छोर तक यानी इस एरिया तक पहुंचती हुई। इस तरह की लंबी माइंड लाइन का होना अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति की मेमोरी काफ़ी अच्छी होती है, ऐसे व्यक्ति की लॉजिकल कैपेबिलिटी काफ़ी स्ट्रांग होती है, माइंड काफ़ी शार्प रहता है, तर्क वितर्क करने की कैपेबिलिटी स्ट्रांग होती है और ऐसे व्यक्ति अपनी शार्प माइंड की वजह से ही तरक्की पाते हैं। इस माइंड लाइन को भी अगर हम ध्यान से देखें तो आपको कुछ हल्की आइलैंड फॉर्मेशंस इस एरिया में बनती हुई नजर आएंगी और यहाँ पर भी आप बहुत कुछ बारीक हल्की आइलैंड फॉर्मेशंस देखेंगे, जिसकी वजह से थोड़ा तनाव और स्ट्रेस जैसी समस्याएं ऐसे व्यक्ति को जीवन में परेशानियां दे सकती हैं। जीवन रेखा को देखें तो यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आपको बिल्कुल कलाई के करीब पहुंचती नजर आएगी। एक लंबी लाइफलाइन का हाथ में होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति की एज लंबी रहेगी। लगभग 75 से लेकर 80 तक की एज रहने की संभावनाएं, भले ही कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज रहेंगे लेकिन उम्र जो है काफ़ी लंबी इनकी जीवन रेखा के माध्यम से नजर आ रही है। जीवन रेखा के साथ साथ आपको जो अंदर की तरफ चलती यह रेखा नजर आएगी, इस रेखा को कहा जाता है मंगल की रेखा। और मंगल रेखा हाथ में मौजूद होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति की एनर्जी एंड स्टेमिना काफी भरपूर रहेगा। ऐसे व्यक्ति थोड़े अग्रेसिव स्वभाव के भी होते हैं। मंगल रेखा का होना एनर्जी एंड स्टेमिना के साथ साथ अग्रेशन को भी बढ़ा देता है। मंगल रेखा हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति प्रॉपर्टी के मामले में लकी होते हैं, जीवन में बहुत अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं और इनहेरिटेंस में भी प्रॉपर्टी मिलने के योग ऐसे व्यक्ति के जीवन में बनते हुए देखे जा सकते हैं। अगर हम बात करें इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे शुक्र पर्वत का जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। शुक्र पर्वत जिन लोगों का इस तरह से उभरा हुआ होता है, ऐसे व्यक्ति को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में इंजॉय कर पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर अधिक रेखाओं का होना अच्छा योग नहीं माना जाता। ऐसी खड़ी रेखाएं और कुछ बारीक काटने वाली रेखाएं मौजूद हों तो इनकी वजह से नेटिव की फैमिली लाइफ में डिस्टर्बेंस हो सकती है। ऐसे व्यक्ति को पारिवारिक चिंताओं का सामना करना पड़ता है और यह रेखाएं व्यक्ति की मैरिड लाइफ को भी डिस्टर्ब करती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत को देखें, आप देखेंगे यहाँ पर इनका जो चंद्र पर्वत का एरिया है, यह एरिया काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी रेखाएं मौजूद हैं। जो रेखाएं नीचे से ऊपर का रुख करती हैं इन्हें हम पॉजिटिव मानते हैं। यह रेखाएं भाग्य को बढ़ाने वाली होती हैं, लंबी दूरी की यात्राएं करवाने वाली होती हैं, विदेश यात्राओं से धन का लाभ होता है। लेकिन जो आड़ी रेखाएं चंद्र पर्वत पर हों, जैसे आप यहाँ पर देख पाएंगे कुछ इस तरह से जो इन रेखाओं को काट भी रही हैं, ऐसी रेखाएं अगर साथ-साथ मौजूद हों तो यह थोड़े नेगेटिव प्रभाव देती हैं। इन रेखाओं की वजह से बेवजह की यात्राएं भी होती हैं, छोटी यात्राएं, शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल जीवन में रहते हैं। और यह रेखाएं अगर काफ़ी अधिक मात्रा में हो, जैसे यहाँ पे नजर आ रही हैं, इनकी वजह से बेचैनी और एंग्जाइटी जैसी समस्याओं का सामना जीवन में करना पड़ सकता है। दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।